सो, सबसे पहले गाइज अभी आप लोग देख ही सकते हो ये है मेरे हाथ में मेरा Redmi Note 10 Pro Max जिसके अंदर अभी आ चुका है Xiaomi का VN Edition मतलब MIUI का। सो, यहाँ पर आप लोग Play Store, Google Chrome and जो क्लीनर एप्लीकेशन है यहाँ पर आप लोग आइकॉन्स वगैरह थोड़ा सा चेंजेस देख सकते हो गाइज, ठीक है। एकदम इसके अंदर जो गूगल का आइकॉन्स वगैरह है वो पूरा चेंज कर चेंज कर एंड और एक गाइस बता देना चाहता हूँ इसके अंदर जो स्मूथनेस है वो बहुत ही अच्छा है, बट यहाँ पर सिस्टम लॉन्चर के अंदर थोड़ा सा ग्लिचेस देखने को मिलता है। एंड यहाँ पर जो विडजेट्स वगैरह है गाइस, यहाँ पर विडजेट बहुत अच्छे तरीके से आप लोगों को देखने को मिल जाता है। एंड आप लोग बहुत सारे विडजेट को एक ही पेज के अंदर यूज़ कर सकते हो, वो चाहे क्लॉक ऐप हो, चाहे डेटा वगैरह हो, गैलरी हो, चाहे इसके अंदर जो एड विडजेट है यहाँ पर कुछ चाइनीज़ वगैरह है, क्योंकि ये थोड़ा सा चाइना बीटा से इंस्पायर्ड हुआ है ये जो वी एन रोम है, ठीक है, तो इसी के हिसाब से है। एंड यहाँ पर आप लोग देख सकते हो जब मैं इस फोटो के ऊपर क्लिक करता हूँ सिंचैन, तो ये सीधा ओपन हो जाता है हमारे गैलरी के अंदर। उसके बाद यहाँ रहा क्लॉक, तो जब मैं क्लॉक के ऊपर क्लिक करता हूँ तो क्लॉक ओपन हो जाता है। एंड जब थोड़ा सा बूस्ट करना हो तो बूस्ट भी हो सकता है, स्मार्टफोन तो सिर्फ नाम का ही है। तो जो भी हो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो वेदर का बहुत सारे विडजेट्स का ऑप्शन है, ठीक है। एंड यहाँ पर आप लोग ड्रैग करके अपने होम स्क्रीन के अंदर भी ला सकते हो, बट यहाँ पर मेरा गूगल जो एक बार फिर से चेक करूँ, नहीं यहाँ पर गाइस नहीं आ रहा है। सबसे पहले आप लोगों को डिलीट करना होगा आपका जो गूगल क्रोम है, I mean Google बार है। उसके बाद आप यहाँ से आराम से आपका जो विडजेट है वो अपने होम स्क्रीन के अंदर लगा सकते हो, ठीक है। एंड अपना जो होम स्क्रीन है वो थोड़ा सा iOS inspired home screen कर सकते हो बिना किसी दिक्कत के। एंड ये जो वॉलपेपर है मैं अपना टेलीग्राम चैनल के अंदर पोस्ट कर चुका हूँ, सो प्लीज़ वहाँ पर जाके ज्वाइन हो जाओ एंड वॉलपेपर को एंजॉय करो, ठीक है गाइस। एंड यहाँ पर आप लोग देख सकते हो विडजेट बहुत अच्छे से वर्केबल है, कोई दिक्कत होने वाला कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप लोग ज़रूर से चेकआउट ज़रूर कीजिए। उसके बाद हम लोग बात करने वाले हैं, यहाँ पर जो फिंगरप्रिंट सेंसर है बहुत ही शानदार टाइप का है। एंड यहाँ पर जो यूआई का जो आप लोग देख सकते हो, मैं अभी स्वाइप अप स्वाइप डाउन कर रहा हूँ, थोड़ा सा ग्लिचेस देखने को मिलता है, 120 हर्ट्ज तो फील होता है बट हल्का सा ग्लिचेस देखने को मिलता है। तो आप लोग यहाँ पर आप लोग देख सकते हो सिस्टम लॉन्चर तो पूरा अपडेटेड है, ठीक है, बट इसके अंदर थोड़ा सा ग्लिचेस देखने को मिलता है। यहाँ पर होम स्क्रीन के अंदर आप लोगों को ज़्यादा कुछ फीचर्स नहीं मिलता, बट यहाँ पर जो होम स्क्रीन लेआउट है इसके अंदर बहुत सारे लेआउट मिल जाते हैं, बहुत सारे, बट ये कुछ काम का नहीं है, आपका लुक को पूरा खराब कर देगा। एंड यहाँ पर आप लोग देख सकते हो वही पुराना घिसा पिटा हुआ गेस्चर और कुछ भी नहीं है। यहाँ पर गूगल डिस्कवर यूज़ कर सकते हो, होम स्क्रीन के अंदर app drawer and normal use कर सकते हो, ठीक है। सो, उसके बाद हम लोग बात करने वाले ऊपर की तरफ जो स्टेटस बार है एंड नीचे की तरफ जो आइकॉन्स वगैरह है, आप लोग देखिए उस आइकॉन्स के अंदर एक थोड़ा सा शेडो टाइप का है, थ्री डी इफेक्ट दे रहा है, ठीक है। तो ये मेरे को बहुत अच्छा लगा कि इसके अंदर थोड़ा सा थ्री डी टाइप का इफेक्ट मिलता है। एंड गाइस यहाँ पर जब मैं माई डिवाइस के अंदर जाता हूँ, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो 12.5 VN Edition and यहाँ पर जो सिक्योरिटी अपडेट है आप लोग देख ही सकते हो, इसी महीने का सिक्योरिटी अपडेट है, ठीक है। तो सितंबर महीने का सिक्योरिटी अपडेट आप लोगों को देखने को मिल जाता है विद एंड्रॉइड 11। एंड यहाँ पर आप लोगों को देख सकते हो यहाँ पर एक ऑप्शन आ चुका है नीचे की तरफ मॉड MIUI VN। यहाँ पर एक एनिमेशन ऊपर की तरफ हो रहा है तो मेरे को बहुत अच्छा लगा। एंड कॉन्टैक्ट एंड कॉल्स के अंदर जब हम लोग जाते हैं तो यहाँ पर आप लोग button in one row, show speaker phone and keyboard, replace notes with message option, hide contact, add call, mute and hold option आप लोगों को देखने को मिल जाता है। बाकी यहाँ पर और एक ऑप्शन मेरे को देखने को मिलता है जो है ओन इमेज, जो मेरे को बहुत ही पसंद है। अपने हिसाब से बैकग्राउंड को चॉइस करें एंड वो ही कॉल स्क्रीन के अंदर आएगा, तो मेरे को बहुत अच्छा लगा। एंड बहुत सारे कस्टमाइजेशन फीचर्स आप लोगों को देखने को मिलता है। मैं सब कुछ कवर नहीं कर सकूंगा, नहीं तो मेरा वीडियो बहुत ही लंबा हो जाए। एंड यहाँ पर गाइस आप लोग देख सकते हो डेस्कटॉप के अंदर एक एनिमेशन ऊपर की तरफ हो रहा है। यहाँ पर आप लोग को स्टैंडर्ड ऑप्शन जो हमारे होम स्क्रीन के अंदर ले जाते हैं एंड ऊपर की तरफ disable reboot menu, reboot menu को डिसेबल कर सकते हो। पावर मेनू के अंदर बहुत सारे हैं, बट मैं रिकमेंडेड करूंगा सेकंड वाला ऑप्शन चूज करने को, ठीक है, नहीं तो ये वाला नहीं आएगा, न्यू वाला। ब्लर रिबूट कर सकते हो, कितना ब्लर करना है, कहाँ से कैसे करना है, वो उसका भी ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलता है। कितना ब्लर करना है ये भी ऑप्शन आप लोगों को देखने को मिलता है। तो मेरे को बहुत ही कमाल का लगा, ठीक है गाइस। यहाँ पर और कुछ ऑप्शंस वगैरह है, लाइक आप लोग देख ही सकते हो एक्सपेंड टॉप नोटिफिकेशन, इसको भी आप लोग कर सकते हो, एक्सपेंड कर सकते हो अपने नोटिफिकेशन वगैरह को। एंड यहाँ पर हाइड आइकॉन कैप्शन को भी रिप्लेस कर सकते हो एंड हाइड आइकॉन रिफ्लेक्शन जो रिफ्लेक्ट हो रहा था नीचे की तरफ शेडो जो मैंने पहले ही दिखाया, उसको भी आप लोग हाइड कर सकते हो। यहाँ पर राउंडिंग द विंडो, मतलब आपका जो यूआई है उसके अंदर राउंडेड कॉर्नर्स भी हो सकता है, ठीक है, डेस्कटॉप के अंदर। तो जो भी हो पिप मोड का ही वो है राउंडेड कॉर्नर। एंड यहाँ पर जो स्टेटस बार वाला ऑप्शन है गाइस, मैं क्या ही बताऊँ। स्टेटस बार के अंदर मैंने यहाँ पर डिफॉल्ट वाला एक ऑप्शन है, बट मेरे को डिफॉल्ट वाला ऑप्शन पसंद नहीं है, बहुत दिनों से डिफॉल्ट यूज़ कर रहा हूँ। तो मैंने सोचा आईफोन का वगैरह करूँ, आईफोन स्टाइल। तो स्टाइल वन जब मैंने किया, पूरा आईफोन के अंदर जैसे स्टेटस बार रहता है पूरा सेम टू सेम डिट्टो वैसे टाइप का ही हो गया है, ठीक है। तो मेरे को स्टाइल वन बहुत ही पसंद है। स्टाइल टू है, बट स्टाइल टू मेरे को इतना खास नहीं लगा, स्टाइल वन ही बेस्ट है सबके लिए एंड मेरे लिए तो एकदम ऑसम है। यहाँ पर नेटवर्क टाइप्स लोकेशन मिल जाता है जिसकी मदद से आप लोकेशन कर सकते हो। एंड और एक बात, अगर इस रोम को गाइस इंस्टॉल करते हो प्लीज़ यहाँ पर जितने भी सारे ऑप्शंस मैंने इनेबल कर चुका हूँ प्लीज़ इसको सारे इनेबल कर लेना, ठीक है, याद से कर लेना, नहीं तो आपको प्रॉब्लम देखने को मिल सकता है बैटरी इंडिकेटर में चाहे स्टेटस बार में। यहाँ पर बैटरी लेवल का जो ऑप्शन है वो भी चेंज कर सकते हो, कस्टमाइज कर सकते हो, दोनों ही ऑप्शन है, ज़्यादा कुछ नहीं है, ठीक है। एंड स्टेटस बार के अंदर तो हम लोगों ने पूरा कवर अप कर दिया। यहाँ पर आप लोग स्पीड भी चेकआउट कर सकते हो, अपने स्टेटस बार का कलर वगैरह सब कुछ कर सकते हो, ठीक है। कंट्रोल सेंटर फुल्ली कस्टमाइजेबल है, ठीक है गाइस। उसके बाद हम लोग बात करते हैं कंट्रोल सेंटर वाला एक ऑप्शन है, ठीक है। तो यहाँ पर जो कंट्रोल सेंटर है इसके अंदर आप लोग देख सकते हो एक साथ तीन रो है, लाइक डेटा हो गया, मोबाइल डेटा हो गया, सिग्नोलॉजी आई मीन जो वाईफाई है वो हो गया, ब्लूटूथ हो गया, सब एक साथ चल रहा है। देखो यहाँ पर दो रो भी चल सकता है, जैसे कि मैं यहाँ पर आप लोग देख सकते हो at fifth and six tiles, इसको मैं जब ऑफ कर देता हूँ ये पूरा नॉर्मल की तरह हो जाता है। जब मैं इसको ओपन ऑन कर लेता हूँ तो यहाँ पर आप लोगों को बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिलता है। एंड इसको भी आप लोग कस्टमाइजेशन और भी कर सकते हो, ठीक है।
बहुत ज़्यादा कस्टमाइजेशन है, मतलब इतना कस्टमाइजेशन एक रोम के अंदर, वो तो मेरे को बहुत ही शानदार लगा। तो इसी कारण मैं वी एन रोम को यूज़ कर रहा हूँ। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो सिलेक्टिंग द सेकंड टाइल, मतलब आपका जो सेकंड वाला टाइल है उसके अंदर इंटरनेट रहेगा या ब्लूटूथ, वो आपकी मर्जी से आप कस्टमाइज कर सकते हो। जो Xiaomi के MIUI ROM के अंदर इतना कस्टमाइजेशन नहीं मिलता जो Xiaomi का VN edition वाला जो रोम है, डेग्रस नाम का एक बंदा ने इसको बनाया है, तो मेरे को बहुत ही अच्छा लगा उनका काम। तो ऐसे ही बनाते रहिए। एंड आप लोग यहाँ पर देख ही सकते हो शो वेदर भी कर सकते हो, शो सिटी भी कर सकते हो, ठीक है। एंड यहाँ पर आप लोग देख ही सकते हो बहुत अच्छे से सब कुछ वर्केबल है, कोई भी एक बग ऊपर की तरफ जो नोटिफिकेशन कंट्रोल सेंटर है वहाँ पर देखने को नहीं मिलता। यहाँ पर smart mobile networks and timer मिल जाते हैं, बट मेरे को यहाँ पर कुछ खास नहीं लगा, एक एनिमेशन तो चल रहा है तो मैं अभी बैक कर देता हूँ, ऐसा कुछ अभी खास नहीं है। यहाँ पर जब वॉलपेपर एंड पर्सनलाइजेशन के अंदर आप लोगों को जैसे ही नॉर्मल ऑप्शन मिलता है वैसे ही आप लोगों को देखने को मिलता है, तो आप लोग ज़रूर से ट्राई कीजिए। हल्का सा लैग हो रहा है क्योंकि मैं थोड़ा सा अपना स्टोरेज को फुल कर दिया। यहाँ पर आप लोगों को टू के अप स्केल मिल जाती है जिसकी मदद से आप कस्टमाइज कर सकते हो अपने वीडियो के अंदर। एंड यहाँ पर आप लोग इनहेंस्ड एनिमेशन, इनहेंस्ड कंटिन्यू नाम का एक ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है, इस रोम के अंदर। एंड डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट तो आप लोगों को जरूर मिलता है। मतलब गाइस आप लोग जब वीडियो देखोगे ना इतना अच्छे से क्लैरिटी होगा एंड आपको जो फोटो वगैरह वीडियो है बहुत अच्छे से आप लोगों को दिखाएगा, ठीक है। एंड यहाँ पर जो कैमरा है ना गाइस, कैमरा तो नॉर्मल जो Xiaomi का MIUI camera है, स्टॉक रोम है तो स्टॉक कैम ही रहेगा, बट इसके अंदर जो वाटरमार्क है ना गाइस, यहाँ पर short on Redmi Note 10 Pro Max था, यहाँ पर शॉर्ट ऑन मी फोन हो गया। तो मेरे को ये जो वाटरमार्क है एकदम पसंद नहीं है, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे लोग सोचेंगे कि मैं Redmi Note 10 Pro Max से वीडियो ही नहीं बना रहा हूँ, ठीक है ना, तो मैंने इसलिए मेरे को ये पसंद नहीं आता। एंड यहाँ पर और कुछ तो नहीं है गाइज, यहाँ पर बहुत ही स्मूथ से रोम चल रहा है गाइज। और एक बार मैं गाइज मैं बोलना चाहता हूँ, यहाँ पर जो प्राइवेसी का नाम, प्राइवेसी नाम का जो ऑप्शन है इसके अंदर कुछ नया देखने को नहीं मिलता, वही प्रोटेक्शन वाला ऑप्शन रही, अवेयरनेस एंड हाई ऐप्स वाला ऑप्शन आप लोग को देखने को मिलता है। एंड गाइज इसके अंदर जो बैटरी बैकअप है वो एवरेज है, नॉट बोलूंगा एकदम हेवी बैटरी बैकअप है, ठीक है, तो उसी के हिसाब से देखना है। एंड यहाँ पर प्ले स्टोर सर्टिफिकेशन नहीं मिलता, तो मेरे को थोड़ा सा डिसअपॉइंटेड लगा, इसको डेवलपर को ठीक करना चाहिए, ठीक है। एंड बहुत सारे लोग मैनुअली कर, कर नहीं पाते, तो इसी कारण उसको प्रॉब्लम होता है। एंड यहाँ पर सिक्योरिटी ऑप्शन के अंदर, सिक्योरिटी में अंदर पूरा न्यू न्यू एनिमेशन आप लोगों को देखने को मिल जाता है, लेटेस्ट ऐप है। एंड यहाँ पर जो हिडन ऐप्स, ऑटो स्टार्ट, यहाँ पर जो अल्ट्रा बैटरी सेविंग मोड, ऊपर की तरफ कुछ आइकॉन्स वगैरह चेंज हो चुका है। यहाँ पर वॉल्यूम बटन के अंदर वॉल्यूम जो पावर बटन, वॉल्यूम बटन है उसके अंदर आप लोगों को चेंजेस देखने को मिलते हैं, सारे ऑप्शंस आप लोगों को देखने को मिलते हैं। एंड गाइस जब आप लोग कीबोर्ड से कुछ टाइप करते हो वाइब्रेशन होता है, बट जब आप डिलीट करते हो उस टाइम पे वाइब्रेशन ज़्यादा नहीं होता। एंड गाइस ये वाला शॉर्ट, I mean short नहीं, ये वाला वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। एंड प्लीज चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि ऐसे ही सपोर्ट आप लोगों को आप लोग प्लीज जरूर करते रहना, तो मैं ऐसी वीडियोस आप लोगों के लिए ले आऊंगा। तो अभी हम इस वीडियो को खत्म कर देते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।